नमस्कार दोस्तों, अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी और दर्दनाक खबर सामने आ रही है। गेहूं के खेत में अचानक से लगी आग और 25 बीघा जलकर राख हो गई है। ग्रामीणों ने फायर स्टेशन को दोस्तों तुरंत इसकी सूचना दी। इसके बाद में फायर ब्रिगेड व ग्रामीणों ने किसी तरह से आग पर काबू पाया, लेकिन दोस्तों फसल जलकर स्वाह हो चुकी थी। बताते चले सुल्तानपुर वलीपुर के असरखपुर गांव में दोस्तों गेहूं के खेत में अचानक से आग लग गई। ग्रामीणों ने इसकी सूचना फायर स्टेशन को दी। इस दौरान लगभग 25 बीघा गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। बल्दीराय थाना क्षेत्र के वलीपुर असरखरपुर गांव के पास गेहूं के खेत में बुधवार दोपहर के वक्त अचानक से आग लग गई। फसल को आंखों के सामने जलते हुए देख ग्रामीणों ने पहले इसकी सूचना फायर स्टेशन को दी। इस बीच फायर ब्रिगेड व ग्रामीणों ने किसी तरह से आग पर काबू पाया। एसडीएम महेंद्र कुमार श्रीवास्तव ने कहा है कि आग से हुए नुकसान का जायजा लेने के लिए लेखपाल व राजस्व निरीक्षक की टीम को मौके पर भेजा गया है। मुआवजे के लिए रिपोर्ट मंडी परिषद को दोस्तों भेज दिया गया है। लेकिन आपको बता दें कि अभी दोस्तों देश के कई राज्यों में लगातार बेमौसम बारिश, आंधी और तूफान चल रहा है और इस बीच दोस्तों आकाशीय बिजली गिरने की घटनाएं तथा दोस्तों अभी इस वक्त की जो खबर आई है वो आई है दोस्तों अचानक से गेहूं के खेत में आग लग जाने के कारण, जिससे किसान भाई की 25 बीघा जो दोस्तों जमीन है, गेहूं की खेत है, वो दोस्तों जलकर स्वाहा हो गया है। लगभग इसमें दोस्तों 10 लाख रुपए का नुकसान बताया जा रहा है। आखिरकार दोस्तों किसान भाई करे तो क्या करे। देश दुनिया से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पाने के लिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। साथ ही आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय।
देश दुनिया से जुड़ी।